Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कुछ medical hospital से संबंधित कुछ symbol होते हैं जो इंडिकेट करते हैं, और ये इंडिकेट hospital में अलग-अलग जगह ये चिपके रहते हैं, चिपकाए जाते हैं या फिर बनाए जाते हैं कि hospital में सभी चीज़ें कोड वाइज निर्धारित की जाती हैं। तो कुछ symbol हैं, कुछ कोड हैं, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो देखिए, अगर आप BSc Nursing की पेपर देने जा रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी, तो Question Paper में ये एक दो symbol आपको प्रिंट होके आते हैं, फिर पूछता है कि ये किस चीज़ का symbol है, तो आपको सभी symbol एक बार ज़रूर देख के जाने चाहिए। एक दो बार देखे रहेंगे तो दिमाग में चलेगा, आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। इतना नहीं सोचना है कि ये सॉल्व नहीं होगा, सॉल्व हो जाएगा। अगर एक दो बार आप देख लेंगे ना तो ये समझिए कि ये फिगर आएगा, फिर सॉल्व कर ले जाएंगे। और जो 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 इम्पोर्टेंट symbol है वो थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर दूंगा, तो वो आप ज़रूर देख के जाइएगा। देख, देखना सभी है। देखिए, W H O World Health Organization का ये एक symbol होता है, काफ़ी बार ये symbol पूछा गया है, लेकिन अभी अटल बिहारी में नहीं पूछा गया है। तो ये देखिए, एक पूरा राड होता है, फिर सिंगल स्नैक इस पे लिपटा रहता है और नीचे ये बनाया रहता है, ये डब्ल्यू एच ओ का symbol होता है। ये देखिए रेडिएशन हैजार्ड्स, ये तो काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा ही गया है, तो इसको देख लीजिएगा। रेडिएशन हैजार्ड इसमें ऐसे बनाया रहता है और इसमें थ्री फैन बना होता है, थ्री फैन बना होता है, थ्री फैन। अब ये थ्री फैन बना होता है, ये रेडिएशन हैजार्ड का symbol होता है। ये hospital में जहाँ पे लगा होता है उसका मतलब होता है कि यहाँ पे रेडिएशन है, यहाँ पे आपको जाना मना है। तो यहाँ रेडिएशन है तो रेडिएशन कैंसर भी काज करता है ना, तो जहाँ पे एम आर आई है, सी टी स्कैन है, एक्सरे है, वहाँ पर ये रेडिएशन देखने को मिलता है, तो वहाँ पे जाना मना होता है। तो ये हो गया आपका। ये देखिए, ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये आप अच्छे से देख लीजिए। ये देखिए बायो हैजार्ड symbol, ये आपका बायो हैजार्ड symbol है। इसमें देखिए ऐसे बनाया गया है, यहाँ से फिर यहाँ से ला के रोक दिया गया, यहाँ three three circle, three half circle बनाए गए हैं, तो ये देख लीजिएगा। और ये देखिए यहाँ पे ऐसे करके और यहाँ बीच में सी बना दिया गया। ये है साइटोटॉक्सिक, साइटोटॉक्सिक ये दोनों इम्पॉर्टेंट है, अच्छे से देख लीजिएगा। ये देखिए, ये तो आपको पता होगा एक रेड क्रॉस है। रेड क्रॉस ये काफ़ी जगह hospital में देखने को मिलता है, एम्बुलेंस में देखने को मिलता है। ये रेड पट्टी है और उसको क्रॉस करा दिया गया, तो ये डायरेक्ट पूछेगा कि ये रेड क्रॉस आपको ऑप्शन में मिल जाएगा, इंटरनेशनल रेड क्रॉस, जो कि मेडिकल से संबंधित यूज किया जाता है। ये अभी तो न्यू पैटर्न यूज किया जाता है। ये देखिए बायो हैजार्ड, मैंने अभी ये फिगर दिखाया था बायो हैजार्ड का। पहले बायो हैजार्ड में कैसे ये पहचानेंगे, बायो हैजार्ड में पहले एक ऐसे तीन सर्किल बनाया जाता है गोला टाइप, फिर उसके बाद इसको ऐसे यहाँ से लाके ये तीन बनाया जाता है, तो ये बायो हैजार्ड का symbol है। ये देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, यही पूछा जा सकता है, तो ये देख के जाएंगे। मिड डे मील स्कीम का ये देखिए, मिड डे मील स्कीम में छोटे छोटे बच्चे लग रहा बनाए गए हैं। ये देखिए, ये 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 ऐसे, फिर ये बीच बीच में गोला बना होता है, तो मिड डे मील स्कीम का ये क्या है, ये आपका logo है। ये देखिए hospital में आपका, ये hospital में मिलता है जब रिस्पायरेटरी वार्ड में आप ड्यूटी करेंगे, जहाँ पे ज़्यादातर ट्यूबरकुलोसिस पेशेंट रहते हैं, टीबी वाले पेशेंट, तो वहाँ पे ये डॉट्स बनाया जाता है। डॉट्स ये क्या होता है, डॉट्स का मतलब होता है पूरा कोर्स और पक्का इलाज, ये यही चीज़ है। डॉट्स का फुल फॉर्म होता है directly observe treatment short course. तो ये डॉट्स कब यूज किया जाता है, टीबी पेशेंट में डॉट्स यूज किए जाते हैं। ये डॉट एक कोर्स होता है जो अच्छे से केयर करके मेडिसिन प्रोवाइड की जाती है डॉट्स के अंतर्गत। तो डॉट्स के अंतर्गत ये आपका एक ह्यूमंस बना होगा, ऐसे खड़ा रहेगा एकदम सीधे, तो ये आपका हो जाएगा। नेक्स्ट में ये तो आपको पता होगा कि एच आई वी और एड्स का ये सिंबल होता है। ये आप तो ट्रेन में भी देखेंगे, ट्रेन में मैंने खुद ट्रेन के ऊपर ही देखा, ट्रेन में रेलगाड़ी पे काफ़ी जगह ये बनाए जाते हैं। एच आई वी और एड्स का ये सिंबल होता है, जहाँ पे एच आई वी और पेशेंट होते हैं hospital में एडमिट किए जाते हैं, वहाँ पे ये सिंबल देखने को मिलता है, एच आई वी और एड्स। ये देखिए नाको, नाको क्या होता है, देखिए एन एस ए में वही वाला सिंबल बनाया गया है। तो नाको में क्या होता है, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, नाको का मतलब होता है नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन। तो ये भी नेशनल एड्स, ये अगर ऐसे ही लिखा रहेगा तो वहाँ पे ये national AIDS control organisation option में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट में देखिए नेशनल हेल्थ पोर्टल, ये आपका एक अर्थ टाइप बनाया गया है, वहाँ पे ये देख लीजिए आपको क्या चलाया गया है, ई सी जी वेब चलाया गया है और यहाँ पे एक सीधी ऐसे पट्टी बनाई गई है। तो ये health management and information system ये आपको ऑप्शन में मिल जाएगा, या फिर नेशनल हेल्थ पोर्टल अगर ये देते हैं तो मिल जाएगा। नेक्स्ट में ये देखिए, ये तो काफ़ी अभी देखिए, अभी आपको ये अगर ये फिगर देता है कि ये फिगर क्या है, तो आपको ऑप्शन में रॉड ऑफ एस्क्लेपियस मिल जाएगा, रॉड ऑफ एस्क्लेपियस मिल जाएगा। एस्क्लेपियस क्या ये, ये यूज किया जाता है मॉडर्न मेडिसिन सिंबल रिप्रेजेंट, ये अभी मॉडर्न टाइम में यूज किया जाता है। देखिए ये एक सीधी रॉड है और इस पर एक सिंगल स्नेक लिपटा हुआ है, सिंगल स्नेक है, तो ये रॉड ऑफ एस्क्लेपियस, अगर ए आएगा ना तो ए मीन सिंगल मान लीजिए, सिंगल स्नेक लिपटा रहेगा तो एस्क्लेपियस हो जाएगा। और अगर डबल स्नेक लिपटा हुआ है, देखिए डबल स्नेक लिपटा हुआ है तो क्या हो जाएगा, कैडिसियस हो जाएगा। ये काफ़ी ये दोनों सिंबल यूज किए जाते हैं मेडिकल फील्ड में। जो पहले प्लस यूज किया जाता था ना, तो ये सब सिंबल अब यूज किए जाते हैं। तो वो जो सिंगल वाला अभी स्नेक लिपटा था वो अब ज़्यादा यूज किया जाता है, मॉडर्न यूज किया जाता है। First of all want to correct your question, the image which you have uploaded symbolising it is symbol of medicine is actually the caduceus, which symbol of commerce. तो ये देखिए ये आपका ऑप्शन अगर ये डबल स्नेक वाला आ, आ गया आपका, तो वहाँ पे कैडिसियस आपको ऑप्शन में मिल जाएगा। सिंगल ए, सिंगल स्नेक वाले को क्या बोलेंगे, एस्क्लेपियस बोलेंगे ए वाले को। तो ये देख लीजिए, ये दोनों आपको फिगर दिखाए गए हैं, तो ये आप दोनों देख लेंगे, ये एस्क्लेपियस और ये कैडिसियस, दोनों सिंबल आप अच्छे से देख लीजिए। और ये देखिए बियर ऑफ रिस्पायरेशन, ये वाला अगर आ गया तो बियर ऑफ रिस्पायरेशन और रिस्क ऑफ फायर, ये देखिए, और general warning risk of danger, ये साइन तो भी इम्पोर्टेंट है, ये साइन देख लीजिएगा। ये आपका एक ट्रायंगल बनाया होता है, फिर उसके बाद ऐसे बना के यहाँ पे डॉट लगाया रहता है, तो ये क्या होता है, general warning risk of danger, ये साइन ज़्यादा मिलता है। ये देखिए, ये तो आपको पता ही होगा, इसमें स्कल, एक स्कल है और इसमें दो बोन है और ट्रायंगल के अंदर ये होते हैं, एक स्कल दो बोन, वो होता है टॉक्सिक हेजार्ड होता है। तो ये सिंबल तो मिल जाएगा। लेजर बीन का ये सिंबल है और ये सेफ्टी प्रोविजन के लिए यूज किया जाता है, सेफ्टी प्रोविजन के लिए। और ये देखिए एक क्वेश्चन भी है, इसमें देखिए एक एम्बुलेंस जा रहा है, उस पर प्लस चिन्ह लगाया गया है। What does the below mention symbol signify in medical hospital. Medical hospital में कोई ये सिंबल जो होते हैं महत्वपूर्ण होते हैं, तो किसके लिए, ये एम्बुलेंस के लिए बनाया गया है, तो ये एम्बुलेंस ही है। What does the below mention symbol signify in medical hospital. Medical hospital में ये भी सिंबल आपको देखने को मिलता है। ये सिंबल ज़्यादातर कहाँ देखने को मिलता है, जहाँ लिफ्ट लगी होती है वहाँ पर। ये देखिए यहाँ पे एक तीर नीचे की तरफ, एक तीर ऊपर की तरफ, तो नीचे भी लिफ्ट तो नीचे ऊपर दोनों जाता है ना, तो ये सिंबल आपको किसके लिए, एलिवेटर के लिए बनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, ये अगर आपको ये सब दिख जाए ना तो कैफेटेरिया वाला है, जहाँ पे भोजन वाला काम होता है, कैफेटेरिया, कैफेटेरिया रीजन है। What does the below mention symbol signify medical hospital में कैफेटेरिया रीजन होती है, जहाँ पे चाय वाय सब चीज़ मिलती है, तो एक कैफेटेरिया रीजन होता ही है, उसके बाहर ये आपको चम्मच और ये दिख जाएगा कैफेटेरिया रीजन। नेक्स्ट देखिए, ये तो आपको पता होगा, ये माइ ये क्या बनाया गया है, ये देख लीजिए, ये आपको लग रहा होगा कि माइक्रोस्कोप बनाया गया हो, तो माइक्रोस्कोप ऐसे ये पैथोलॉजी को इंडिकेट करता है, क्योंकि जहाँ पे माइक्रोस्कोप से क्या होता है, माइक्रोस्कोप से जांच तो होता है, कोई किसी ना किसी बैक्टीरिया हो गया, कुछ भी सिम कुछ स्लाइड पे रख के देखते हैं, ब्लड को, ब्लड की भी जांच होती है, तो वो पैथोलॉजी में ही आती है। पैथोलॉजी मीन्स होता है को, कोई चीज़ क्या करना, डायग्नोसिस करना, पैथोलॉजी ब्लड से संबंधित, फ्लूइड से संबंधित। नेक्स्ट ये देखिए, ये तो आपको देख ही लिए, एक स्कल दो बोन, एक्यूट टॉक्सिक या फिर फैटल, ये आपको मिल जाएगा। ये देखिए हेल्थ हैजार्ड, ये आपका एक बना हुआ पर्सन, फिर उसके देखिए डायरेक्ट यहाँ पे एक सिंबल दे रहा है हैजार्ड का, तो ये आपका हो जाएगा। ये देखिए, ये क्वेश्चन आप सॉल्व करिए, क्वेश्चन तो आप तुरंत सॉल्व करेंगे। देखिए डबल एक रॉड है, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे डबल क्या हो रहा है, डबल स्नेक लिपट रहा है, तो इसका जो आपको ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, इसमें ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा आपका कैडिसियस, तो आप यही लगाएंगे कैडिसियस, यहाँ पे option number C option correct लगाएंगे।
ये देखिए कुछ इमरजेंसी कोड देख लीजिए। अगर कोड ब्लैक यूज किया जाता है, कोड ब्लैक किसके लिए यूज किया जाता है? जब पता चलता है कि कहीं पे सस्पिशियस डिवाइस रखा गया है, जैसे बम थ्रेट कुछ रखे गए हैं, तो वहाँ पे कोड ब्लैक यूज किया जाता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इमरजेंसी कोड में एक कोड वायलेट आता है। कोड वायलेट एक कलर होता है, कोड वायलेट यूज किया जाता है किसके लिए? ये देख लीजिए, ये आपका कम्बेटिव पर्सन विथ वेपन्स। अगर कोई पर्सन हॉस्पिटल में मान लीजिए वेपन्स लेके, हथियार लेके, बंदूक बंदूक लेके आता है, तो कोड वायलेट यूज किया जाता है। हॉस्पिटल में एक बटन होती है, कोड वायलेट प्रेस किया जाता है, फिर अलर्ट हो जाती है पूरा हॉस्पिटल। तो कोड वायलेट यहाँ पे यूज किया जाता है। ये देखिए इमरजेंसी कोड में ये कोड और है आपका code orange. Orange colour use तब किया जाता है जब कोई केमिकल स्पिल्स हो जाती है, मतलब कोई केमिकल हॉस्पिटल में लीकेज हो जाए, रिसाव हो जाए, तब ये कौन सा कलर यूज करते हैं? Orange colour. Orange colour use करते हैं। जैसे मरकरी स्पिल्स हो गया, फार्मल्डिहाइड, कोई एसिड हो गया, तो ये कलर यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट में इमरजेंसी कोड में एक कोड और है आपका कोड पिंक है। पिंक कोड कब यूज किया जाता है? Suspected and actual infant or child abduction. जब बच्चा बच्चा चोरी हो जाता है, जैसे लेबर रूम रहता है ना हॉस्पिटल में, L R room, labour room हो गया, पी एन सी हो गया, एस एस एन सी हो गया, एन आई सी हो गया, पी आई सी हो गया, जहाँ पे बच्चे छोटे छोटे रहते हैं, उनका ट्रीटमेंट चलता है, वहाँ से अगर कोई बच्चा चोरी हो जाता है हॉस्पिटल से कहीं से भी बच्चा अगर चोरी हो रहा है और पता चल गया तो कोड पिंक कलर यूज किया जाता है ताकि हॉस्पिटल अलर्ट पे हो जाता है, उस, उस चोर को पकड़ता है। तो ये तो होता ही है हॉस्पिटल में, बच्चे चोरी होते ही हैं तो वो पकड़े भी जाते हैं, क्योंकि सीसीटीवी कैमरा एकदम अलर्ट पे रहता है। आप बच्चे वाले किसी भी वार्ड में जाएंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा सीसीटीवी कैमरा, तो वहाँ ये सब हरकतें नहीं चल पाती हैं। कोड ब्लू देख लीजिए, कोड ब्लू, कोड ब्लू जो होता है ये कब यूज किया जाता है? कार्डियक अरेस्ट में यूज किया जाता है। जब कार्डियक किसी भी पर्सन को कार्डियक अरेस्ट होता है, मान लीजिए वो ट्रीटमेंट कराने आया और डायरेक्ट उसको कार्डियक अरेस्ट हो गया, तो क्या करते हैं? कोड ब्लू यूज करते हैं, कोड ब्लू। तो ये देख लीजिए ब्लू कोड कार्डियक अरेस्ट के लिए। ये देखिए एक रेड कलर यूज किया जाता है, ये तो आपको पता होगा फायर के लिए, फायर फ्लेम। मान लीजिए हॉस्पिटल में कोई भी दिक्कत हो रही है, अगर आग लग गई है किसी की वजह से, तो यहाँ पे रेड कलर हाई अलर्ट किया जाता है, रेड कलर यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट पे देख लीजिए, ये तो एक लंग्स बनाया गया है, लंग्स फेफड़ा बनाया गया है और इसमें देखिए ये आपका फ्रेश ब्रीथिंग का ये सिंबल होता है। नेक्स्ट देख लीजिए इन्फिनिटी योगा का इन्फिनिटी बनाया गया है और ये देखिए ये सिंबल अगर दिखता है तो ये भी देख लीजिए एक प्लस चिन्ह बना है, ये आपका क्या बना है, ये आपका हार्ट बना है, दिल बना है और दिल के अंदर प्लस चिन्ह आपको दिख रहा है और बगल से दो हैंड, दोनों हैंड इसको एकदम अच्छे से क्या किए हैं, होल्ड किए हैं। तो ये आपका हेल्थ केयर का ये क्या है, हेल्थ केयर का ये सिंबल है। और अगर एक हैंड होल्ड करता है, ये देख लीजिए, अगर एक हैंड होल्ड करता है नीचे से ये ऐसे बना हुआ हाफ लग रहा है कि ये क्या बना हुआ, हाफ मून चांद बना हुआ है, उसके ऊपर ऐसे पत्तीदार चार पत्तियां लगाई गई हैं और नीचे हैंड एक सिंगल हैंड होल्ड कर रहा है। तो मेंटल हेल्थ केयर का ये सिंबल है, मेंटल हेल्थ केयर। ये देखिए, ये भी सिंबल इंपॉर्टेंट है रिसाइकिल का, जो बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट में ये दिखता है, ये हॉस्पिटल में रिसाइकिल दिखता है, एक, एक एरिया ही होता है रिसाइकिल का, जहाँ वेस्ट को क्या किया जाता है, रिसाइकिल किया जाता है। तो रिसाइकिल तो लग ही रहा ना, देखिए एक आपका एरो बनाया गया, फिर यहाँ पे रिसाइकिल ये चल ही रहा है ना एरो के माध्यम से ऐसे, तो इसको रिसाइकिल का सिंबल ही बोलते हैं। देखिए एरो क्या शो कर रहा है कि मतलब ऐसे हमेशा बार बार ये चल रहा है, तो रिसाइकिल किया जा रहा है, दोबारा किया जा रहा है बार बार। तो ये देखिए इसकी पॉलीथीन भी आती है जिसमें आप ये वेस्ट रखा जाता है, वेस्ट जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं हॉस्पिटल के। तो ये देखिए इसमें रिसाइकिल, उसमें पॉलीथीन में भी ये बना रहता है, तो ये चीज़ है। नेक्स्ट में ये देखिए, ये साइटोटॉक्सिक का सिंबल है, ये मैंने शुरू में ही बताया था, ट्रायंगल है, उसके उसके बीच में सी है, तो साइटोटॉक्सिक, साइटोटॉक्सिक ये देख लीजिए, साइटोटॉक्सिक इसमें जो बीन है, जो डिब्बा है, इस पर भी बनाया गया है। तो ये इसका पता चलता है कि इसमें साइटोटॉक्सिक कुछ टॉक्सिक केमिकल, कुछ टॉक्सिक चीज़ें इसमें रखी जाती हैं, तो ये चीज़ हो जाएगा। नेक्स्ट में देखिए ये क्रोसिव का है, क्रोसिव में क्या है, ट्रायंगल है और ये हैंड है, हैंड पे कुछ चीज़ें केमिकल गिराई जा रही हैं, तो क्रोसिव हो रहा है, तो ये सिंबल हो गया। और ये सिंबल टॉक्सिक और पॉइजन को, पॉइजन का मीन्स जान ही रहे हैं, पॉइजन या टॉक्सिक जहरीली चीज़ें के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये दो बोन है और ये पूरी स्कल है, एक क्रॉस बोन को क्रॉस में रखा जाता है, तो ये आपका टॉक्सिक या पॉइजन से संबंधित ये भी हॉस्पिटल में मिलते ही हैं। ये देखिए इसमें वाईफाई की तरह चल रहा है, देखिए ट्रायंगल की ट्रायंगल बनाया गया है, फिर ये देखिए वाईफाई की तरह, पहले एक छोटा फिर बड़ा फिर छोटा, फिर एक बिंदी बीच में, एक छोटा एक बड़ा और नीचे ऐसे। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ये सिंबल भी इंपॉर्टेंट है। तो ये वाईफाई की तरह जब चलेगा तो नॉन आयोनाइजेशन रेडिएशन होगा, ये अच्छे से देख लीजिए। और अगर डायरेक्ट थ्री फाइन बने होते हैं तो रेडिएशन के लिए होता है, अभी वो भी क्वेश्चन आएगा। देखिए danger of harming hand, danger of ये हैंड है, उसके ऊपर से ये एरो लगा हुआ है और नीचे ये एक सिंगल लाइन है, तो ये डेंजर ऑफ हार्मिंग हैंड का है। ये भी देखिए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये देखिए ये लपक फेंक रहा है भाई, ये देखिए, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का ये क्या सिंबल है। नेक्स्ट ये देख लीजिए, ये ऑप्टिकल रेडिएशन का है, ये ऐसे एकदम बनाया गया है, फिर ये सिंबल ऐसे ऐसे बनाए गए हैं, तो ये ऑप्टिकल रेडिएशन का है, ये देख लीजिएगा, ये ऑप्टिकल रेडिएशन का है। नेक्स्ट में ये देख लीजिए इरिटेंट का है, इरिटेंट, इरिटेंट का ये भी ये भी इंपॉर्टेंट है, दो क्रॉस ब्लैक से बनाए गए हैं, तो ब्लैक से बनाए गए हैं दो क्रॉस, ये इरिटेंट का है। इरिटेंट जो इरिटेशन होता है उससे संबंधित ये है। नेक्स्ट में ये देखिए, ये हाई वोल्टेज का एक स्केल बनाया गया है और स्केल से ये वोल्टेज शो किया गया है। ऐसे वोल्टेज तो ऐसे ही शो करते हैं ना, तो ये देखिए ये चार चारों तरफ से वोल्टेज शो किया गया है, ये एक स्केल बनाया गया है, ये हाई वोल्टेज का, ये भी आपको हॉस्पिटल में मिल ही जाता है, जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाती है वहाँ पे ये सिंबल देखने को मिलता ही है। नेक्स्ट में ये देखिए, ये तो ये भी इम्पोर्टेंट है, जनरल वार्निंग का है, जनरल वार्निंग का सिंबल है, ट्रायंगल बनाया जाता है, फिर ये ब्लैक से ऐसे बनाया जाएगा, यहाँ ऐसे करके एक बिंदी रख दिया जाता है, तो जनरल वार्निंग का ये सिंबल है। नेक्स्ट में ये देखिए, ये तो इलेक्ट्रिक हेजार्ड का सिंबल है ही, ऐसे बनाया गया, ये ऐसे यहाँ पे ऐसे लाया गया, फिर यहाँ से फिर ऐसे, फिर ये एरो बना दिया गया। ये इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक हेजार्ड का ये सिंबल है, इलेक्ट्रॉनिक हेजार्ड, जहाँ पे इलेक्ट्रिक जैसे कंप्यूटर जी जो होता है, जो कंप्यूटर मान लीजिए ख़राब हो गया, उसके पार्ट जो जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक के पार्ट रखे जाते हैं ना सभी वो वाले, तो इलेक्ट्रॉनिक हेजार्ड वहाँ से सिंबल ये बना होता है कि यहाँ पे गैजेट के हेजार्ड मतलब हेजार्ड्स रखे गए हैं। ये देखिए, ये इलेक्ट्रॉनिक हेजार्ड हो गया आपका। ये क्या है, ये रिस्क ऑफ शार्प इंस्ट्रूमेंट, मतलब ये एक हैंड बनाया गया, इस पे देखिए ऐसे लगाया जाता है, कट लगाया जाता है और यहाँ पे ब्लेड की तरह बनाया जाता है, तो ये रिस्क ऑफ शार्प इंस्ट्रूमेंट के सिंबल हैं। नेक्स्ट में ये देखिए एक्सप्लोसिव, कोई चीज़ एक्सप्लोसिव मान लीजिए हो गया तो वो ट्रायंगल के अंदर देखिए लगता है कि बम रखा गया, ये फट गया है, तो ये एक्सप्लोसिव का चिन्ह है। नेक्स्ट में ये देखिए आ गया जो मैंने बात कर रहा था कि ये देखिए वाईफाई की तरह तो नहीं है ना, ये देखिए एकदम सिंबल बनाया गया है, ये छोटा सा गोला और थ्री फैन जैसे फैन नहीं होता है उसी तरीके से तीन पत्तियां बनाई गई हैं, तो ये रेडिएशन का चिन्ह होता है और ये भी इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट में ये देख लीजिए, ये तो लेजर रेडिएशन का है ही। नेक्स्ट में ये देखिए आई हेजार्ड, आई हेजार्ड ये भी बना होता है। आई हेजार्ड वहाँ सिंबल क्यों बनाया जाता है कि उस एरिया में आपको नहीं जाना है, यहाँ पे जो आँख होती है, आई होती है, उसको नुकसान पहुँच, पहुँचा जा सकता है, जहाँ पे रेडिएशन वेडिएशन होता है तो वहाँ पे ये सिंबल लगाई जाती हैं। तो ये देख लीजिए, ये आपका एक आई है, उसके अंदर ऐसे बना हुआ है, तो ये आई हेजार्ड का सिंबल है। नेक्स्ट में ये देखिए, एक आपको क्या मिल जाएगा, इंक पॉट मिल जाएगा। इंक पॉट के अंदर ये आपका बना हुआ होता है, तो इसमें केमिकल हेजार्ड, इसमें ये केमिकल पॉट है, तो ये आपका सिंबल दिखता है, तो केमिकल हेजार्ड का सिंबल है। और ये एक्सट्रीमली फ्लेमेबल का ये, ये देखिए, ये फ्लेमेबल मतलब फ्लेम चल रहा है और वो नीचे एफ करके प्लस बनाया गया है, तो एक्सट्रीमली है, एक्सट्रीमली यहाँ एफ प्लस बना के दिया गया ना, तो एक्सट्रीमली फ्लेमेबल मीन्स होता है कि मतलब यहाँ हाई ज्वलनशील आग लगी हुई है, तो एक्सट्रीमली फ्लेमेबल है। यहाँ से नेक्स्ट में ये देखिए, ये आप देख लीजिए फ्लेमेबल का चिन्ह है, यहाँ फ्लेमेबल है, वहाँ एक्सट्रीमली फ्लेमेबल है। एक्सट्रीमली फ्लेमेबल कैसे पहचानेंगे, एफ प्लस मिलेगा तो वहाँ एक्सट्रीमली लगाएंगे, एफ प्लस नहीं मिलेगा तो फ्लेमेबल होगा।
और ये तो ग्लास बियर हैजार्ड है ही, इसमें देखिए ग्लास बना हुआ है और ये ग्लास जो है ये ब्रेक हो रहा है, तो ग्लास बियर हैजार्ड। नेक्स्ट में ये देखिए हीट हैजार्ड, ये आपका दिखेगा, ये अलाउ टाइप दिख रहा है ट्रायंगल के अंदर और इस पर हैंड कोई क्या हो रहा है ऊपर सरफेस पे है, तो ये हीट हैजार्ड का सिंबल है। नेक्स्ट देखिए ये क्वेश्चन आप बताइए, ये क्वेश्चन आपको तो तुरंत सही करना पड़ेगा ना, क्योंकि ये देखिए थ्री फैन बनाया गया है, मैंने बताया था ना ट्रायंगल के अंदर ये थ्री फैन मिलेगा, तो इसको क्या लगाएंगे, इसको रेडिएशन आप टिक करेंगे, डी ऑप्शन आप करेक्ट लगाएंगे। अच्छा क्वेश्चन था और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये मेडिकल के जितने भी सिंबल होते हैं मैंने आपको सिंबल पूरे दिखा दिए, इसी सिंबल में से आपके क्वेश्चन आ जाएंगे एग्जाम में, तो अच्छे से एक दो बार ये देख लीजिए, आपको समझ में चीज़ें आ जाएंगी। चलिए कल केमिस्ट्री के क्वेश्चन मैंने कराए थे, तो उसमें एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था जो कि ऑप्शन ऑप्शन मतलब एकदम मैच कर रहे थे। थोड़ा सा वो क्वेश्चन आपको दिखाते हैं और बता देते हैं उस क्वेश्चन के बारे में, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना। देखिए कोई भी क्वेश्चन अगर कराते समय मिस्टेक होती है, क्योंकि अभी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ ना, physics, chemistry, biology, nursing aptitude, GK, तो थोड़ा सा हो ही जाता है, एक दो क्वेश्चन गलतियाँ हो ही जाती हैं, क्योंकि अभी फास्ट रिवीजन चल रहा है ना, थोड़ा सोचने का टाइम कम है। तो चलिए, लेकिन कोई भी गलती अगर वीडियो में होती है तो मैं उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो चीज़ करेक्ट कर देता हूँ या फिर नेक्स्ट वीडियो में बता देता हूँ। तो चलिए आप एक बार देख, कल जो मैंने कल हम लोग जो वीडियो किए थे केमिस्ट्री का, ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला होगा। उसमें गलती से क्या हुआ था, मुझसे गलती हो गई थी, वुड चारकोल ऑप्शन करेक्ट कर दिए थे, जो कि वुड चारकोल इसमें नहीं होगा। इसमें देखिए which of the following question number sixty six था, which of the following form of carbon, carbon का कौन सा फॉर्म होता है जो फाइंड किया जाता है यूज इन शुगर इंडस्ट्री में, शुगर इंडस्ट्री में यूज किया जाता है कौन सा कार्बन का फॉर्म है। तो कार्बन के अलग अलग एलोट्रॉप्स होते हैं। तो देखिए इसमें लैंप ब्लैक दे रहा है, वुड चारकोल, एनिमल चारकोल, इसमें करेक्ट ऑप्शन आपका C option animal charcoal correct हो जाएगा, क्योंकि शुगर इंडस्ट्री में कार्बन का फॉर्म एनिमल चारकोल को यूज किया जाता है। Animal charcoal option number C लगाएंगे और इसका देख लीजिए ये थोड़ा सा डेफिनेशन है। Animal charcoal is used in the form of carbon in the sugar industry, sugar industry. जो एनिमल चारकोल यूज किया जाता है ये किसका फॉर्म है, ये एक कार्बन का फॉर्म है जो शुगर इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। Animal charcoal remove colours of solution by absorbing coloured impurities. जो शुगर बनता है, चीनी बनती है, वहाँ पे कुछ कलर्ड इम्प्योरिटीज होती है, उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, उसको एब्जॉर्ब करके कलर सॉल्यूशन से एब्जॉर्ब करके उसको रिमूव कर देता है। तो एनिमल चारकोल का काम क्या होता है, तो ये चीनी की सफाई करता है। मान लीजिए ये सीधी बात में सीधी एकदम बात करें तो ये चीनी की सफाई करता है। एनिमल चारकोल क्या करता है, रिमूव कलर ऑफ सॉल्यूशन। तो ये अच्छे से देख लीजिए एनिमल चारकोल होगा। और अगर वुड चारकोल की बात करते हैं तो ये गैस मास्क वास्क में यूज किया जाता है, वुड चारकोल गैस मास्क हो गया, और या फिर टेबलेट, कैप्सूल, पाउडर ये जो बनते हैं इसमें यूज किया जाता है, जो इंडाइजेशन से संबंधित होता है। तो वुड चारकोल यहाँ पे यूज किए जाते हैं। और ग्रेफाइट देख लीजिए, जो ग्रेफाइट कहाँ यूज किए जाते हैं, ये सब कार्बन के एलोट्रॉप्स हैं, उसके फॉर्म हैं। ग्रेफाइट जो होता है यूज किया जाता है राइटिंग मटेरियल में, लुब्रिकेंट में, लुब्रिकेंट में भी ग्रेफाइट यूज किए जाते हैं। तो ये आप इंपॉर्टेंट है कि लुब्रिकेंट में ग्रेफाइट यूज किया जाता है कि नहीं, तो यूज किया जाता है। और ये भी इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लियर रिएक्टर में भी ग्रेफाइट को यूज किया जाता है, तो ये देख लीजिएगा। नेक्स्ट लैंप ब्लैक कहाँ पे यूज किया जाता है? लैंप ब्लैक जो है ना, ये यूज किया जाता है ब्लैक पिगमेंट सीमेंट में यूज किया जाता है। ब्लैक सीमेंट जो होती हैं उसके पिगमेंट में लैंप ब्लैक यूज किया जाता है। या फिर कोई क्या बन रहा है, क्रेमिक्स बन रहा है, इंक बन रहा है, तो ये सब शू पॉलिश में यूज किए जाते हैं। कार्बन पेपर में यूज किया जाता है, तो यहाँ सब यूज किए जाते हैं ये लैंप ब्लैक। तो ये आपका करेक्ट हुआ क्वेश्चन। अब आप ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था ना, क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है, इसलिए इस क्वेश्चन को भाई एकदम अच्छे से एक्सप्लेन करना मुझे ज़रूरी था। क्यों? तो animal charcoal, which of the following form of carbon find use in sugar industry, तो एनिमल चारकोल, सी ऑप्शन आप करेक्ट लगा। सर्च कर लीजिए, जैसे ही सर्च करेंगे आपको ये लोगो मिलेगा, इसी लोगो पे आप क्लिक कर लीजिए। जैसे ही इस लोगो पे क्लिक करेंगे मेरे चैनल पे जाएंगे। देखिए अभी लास्ट में ना मैं आपको मॉडल टेस्ट पेपर करा दूंगा, दो तीन तीन चार मॉडल टेस्ट पेपर तो करा ही दूंगा, चार पाँच हो जा हो सकता है, पाँच छः भी हो सकता है, लेकिन तीन मॉडल टेस्ट पेपर तो फिक्स है कि अभी तीन मॉडल टेस्ट पेपर कराऊंगा। इससे ज़्यादा ही होगा, चार हो सकता है, पाँच हो सकता है, छः हो सकता है, लेकिन तीन तो फिक्स है। तो इसमें कैसे कराऊंगा मॉडल टेस्ट पेपर, आपको इस तरीके से करा दूंगा, जिसमें आपका देखिए, जिसमें आपका फिजिक्स भी रहेगा, केमिस्ट्री भी रहेगा, बायोलॉजी भी रहेगा, नर्सिंग एप्टीट्यूड भी रहेगा, जीके भी रहेगा और प्लस इंग्लिश भी रहेगी कुछ क्वेश्चन। तो होल मॉडल पे टेस्ट पेपर लाएंगे, 200 क्वेश्चन का रहेगा टोटल, 200 के 200 क्वेश्चन आपको कराएंगे। तो चार पांच मॉडल टेस्ट पेपर तैयार कर रहा हूँ, अभी थोड़ा टाइम लगेगा, दो तीन दिन, लेकिन जल्दी कराऊंगा, लेकिन वीडियो तो पड़ती रहेगी ना, तो मॉडल टेस्ट पेपर भी आ जाएगा। तो ये देखिए, आप अगर मेरे चैनल के थ्रू आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, नहीं भी कर रहे हैं, तो अगर अभी न्यू स्टूडेंट ज्वाइन किए हैं तो आप कैसे रिवाइज कर सकते हैं वीडियो को। ये देखिए home page, video, short, live, playlist, इसी प्लेलिस्ट पे जाइए और प्लेलिस्ट पे जाने के बाद जो 2021-22 में मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराया हूँ ना, वो आप मॉडल टेस्ट पेपर इसमें खोज लीजिए, मॉडल टेस्ट पेपर सिर्फ कर लीजिए। अब लास्ट समय में काफ़ी मॉडल टेस्ट पेपर मेरे पे मिलेंगे, लगभग 40-45 मॉडल टेस्ट पेपर। जैसे ये देखिए मॉडल Question Paper 2023 की 19 वीडियो है। ऐसे आप टोटल जब खोजेंगे ना, नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाएंगे तो आपको मॉडल टेस्ट पेपर काफ़ी मिलेगा। तो आप मॉडल टेस्ट पेपर ओपन कर लीजिए और मॉडल टेस्ट पेपर को ही एक बार ज़रूर, एक दो बार उसको ज़रूर करके जाएं। तो चलिए बस इतना ही था इस वीडियो में, और अब आपका सिंबल के ऊपर हो गया। नेक्स्ट वीडियो एक जीके के ऊपर आने वाली है कि जीके यूपी से रिलेटेड कुछ जीके जो जनरल नॉलेज है तो वो भी आ जाएगी।
और आप करंट अफेयर्स ज़रूर पढ़ के जाएंगे। यूपी का जो करंट अफेयर्स आप न्यू वाला आपके पास होने चाहिए, न्यू बुक परचेज कर लीजिए करंट अफेयर्स की, दो चार बार उसको ज़रूर देख के जाएं ताकि करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिंपल क्वेश्चन रहेगा तो गलत नहीं होने चाहिए कि इंडिया में क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या नई चीज़ें हैं जो अभी जैसे कोई धर्म स्थल है कहाँ पे है, तो ये सब चीज़ें पता होना चाहिए। जैसे अभी पूछ लेता है इस्कॉन मंदिर कहाँ है, तो ऐसे पूछ लेता है। फिर आपका आगरा में पूछ लेगा कि ताजमहल कहाँ पे है, तो ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। तो एक बार ज़रूर देख के जाएँ। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और बेस्ट वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे। Thank you.